यूट्यूब चैनल पर। कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से दोस्तों एक न्यूज़ न्यूज़पेपर में प्रकाशित हुई है। जानेंगे इस न्यूज़ को विस्तृत तरीके से। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने हाई कोर्ट में कहा, चूँकि याचिकाकर्ताओं ने सीईटी नीति को चुनौती नहीं दी है, इसलिए संबंधित विषय का पेपर लिए बगैर शॉर्टलिस्ट करने का तर्क जो है निराधार। आयोग अब विज्ञापन में लिखे मानदंड को मानने के लिए है बाध्य है, इसलिए कोई परिवर्तन मुकदमेबाजी की ओर ले जाएगा और भर्ती में होगी देरी। सीईटी पॉलिसी 5 मई 2022 को प्रकाशित हुई थी। अगर याचिकाकर्ताओं को आपत्ति थी तो उचित स्टेज पर चुनौती दी जानी चाहिए थी। याचिकाकर्ताओं ने को अगर याचिकाकर्ताओं को अनुमति दी तो दूसरे उम्मीदवारों के लिए अनुचित मिसाल बनेगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने दलील दी कि अगर याचिकाकर्ताओं को स्किल टेस्ट में अपीयर होने की अनुमति दी गई तो दूसरे ऐसे उम्मीदवारों के लिए अनुचित मिसाल बनेगी जो स्किल टेस्ट के शॉर्टलिस्ट उम्मीदवारों में नहीं आएँगे। इसलिए अनावश्यक मुकदमेबाजी बढ़ेगी और सुप्रीम कोर्ट के शासनादेश के विरुद्ध होगी। हरियाणा सरकार ने जो नीति नियम और गाइडलाइंस बनाई है उसके अनुसार ही ग्रुप सी और डी पदों के लिए निष्पक्ष, पारदर्शी एवं भेदभाव रहित चयन प्रक्रिया अपनाकर मेधावी और सक्षम उम्मीदवारों की सिफारिश करने की ड्यूटी सौंपी है। जब एक बार सरकार ने पॉलिसी बना दी तो आयोग उसके सच्चे अक्षर और भाव से निष्ठापूर्वक पालना करता करना है, इसलिए यह याचिका रद्द करने योग्य है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस प्रकार के जो फैसले, इस प्रकार के विषय में दिए गए फैसले के विरुद्ध ही तथ्य हैं। संवैधानिक के साथ तालमेल वाली जो एग्जीक्यूटिव ने काफ़ी चर्चा के बाद तैयार इस पॉलिसी को चुनौती देना याचिकाकर्ता की तरफ से भर्ती प्रक्रिया को रोकना जो है ना केंद्रीय प्रयास है, जिससे राज्य के हजारों युवाओं जो बेरोजगार युवा हैं उनको भविष्य में खतरा डालना है, क्योंकि उनको नौकरी नहीं मिल पाई। इसलिए मंत्रिमंडल की बैठक में सीईटी सीईटी से संबंधित कोई एजेंडा नहीं। दोस्तों चार जो जुलाई को बैठक है, बहुत सारे कयास लगाए जा रहे हैं, राजनीतिक गलियारों में चर्चा कि सीईटी क्वालिफाई हो जाए, सीईटी का एजेंडा इसमें रहेगा, लेकिन साफ क्लियर हो गया कि अभी तक कोई एजेंडा जो ना सीईटी से संबंधित इस बैठक में नहीं है। उसके बाद बात करते हैं ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट होने के लिए भी दसवीं बारहवीं पास होना जरूरी आयोग। एचएसएससी दलील दी है कि ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट होने के लिए भी किसी को भी बेस लेवल पर दसवीं या बारहवीं पास करना जरूरी है। हरियाणा सरकार या आयोग ने सीईटी ग्रुप सी के लिए दस जमा दो का लेवल रखा, यानी बारहवीं का लेवल जो आधार रखा है, इसलिए याचिकाकर्ता आयोग को निर्देश नहीं दे सकते कि पहले चरण यानी सीईटी में उनके विषय से संबंधित प्रश्नों को शामिल किया जाए। यह आयोग को फैसला करना कि भर्ती प्रक्रिया को तेज करने के लिए उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट कैसे किया जाए। आयोग ने कहा है कि जो तर्क याचिकाकर्ताओं ने पुनर्विचार याचिका में दिए हैं उन्हें हाईकोर्ट पहले ही डील कर चुका और याचिका का निपटारा बारह मई 2023 को कर दिया था। तो इसमें मेन ये था कि बहुत सारे जो कैंडिडेट विद्यार्थियों ने जो ना जैसे आईटीआई वालों ने और बहुत सारे टेक्निकल से रिलेटेड विद्यार्थियों ने ये कहा था कि भी जो सीईटी ले लिया गया वो जर्नल ले लिया गया, अगर टेक्निकल से रिलेटेड था तो हमारी फील्ड के क्वेश्चन उसमें आने चाहिए थे, इसलिए उन्होंने याचिकाकर्ता लगाई थी।
खेल के बीच में नियम नहीं बदले जा सकते। आयोग ने दलील दिया कि खेल नियम में सीधा जो बदलाव हो बीच में हम नहीं कर सकते। यह सिद्धांत याचिकाकर्ताओं के मौजूद मामले में भी लागू होता है। सुप्रीम कोर्ट भी इस पर टिप्पणी कर चुका है कि चयन प्रक्रिया शुरू होने के बाद बीच में मानदंड चेंज नहीं कर सकते। तीन लाख उनसठ हज़ार एक सौ सैंतालीस ने पास किया है सीईटी। पाँच और छः नवंबर 2022 को जो सीईटी हुआ था उसमें लगभग साढ़े सात, पौने आठ लाख के करीब उम्मीदवार अपीयर हुए थे जो ग्रुप सी की भर्ती के लिए होना चाहते थे, लेकिन क्लियर तीन मतलब साढ़े तीन लाख ने ही किया। दस जनवरी 2023 को रिजल्ट घोषित किया गया और लगभग तीन उनसठ एक सौ सैंतालीस उम्मीदवार इसमें पास हुए और इसलिए ये खेल शुरू हो चुका था भर्तियों का। इसके पहले चरण का रिजल्ट घोषित हो चुका था, इसलिए याचिकाकर्ता किसी भी प्रकार का रिलीफ प्राप्त करने के योग्य नहीं है क्योंकि खेल शुरू हो चुका है और भर्ती प्रक्रिया ज़्यादा अब आधी से ज़्यादा पार हो चुकी है, नहीं अभी मेंस एग्जाम और डायरेक्ट रिजल्ट आना बाकी है। उसके बाद देखिएगा ये एफिडेविट की कॉपी भी है जो याचिकाकर्ताओं द्वारा लगाई गई है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से ग्रुप सी पदों के लिए आयोजित सीईटी परीक्षा पास करने वाली सभी अभ्यर्थियों को ग्रुप सी पदों की लिखित परीक्षा में बुलाए जाने की मांग पर लगभग सभी अभ्यर्थी कर रहे हैं, इसलिए उनकी इस मांग को धक्का लगा है। आयोग ने पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में दायर एक याचिका के जवाब में आग्रह किया है कि ये याचिकाएं रद्द कर दी जाएं क्योंकि याचिकाकर्ताओं ने सीईटी पॉलिसी को चुनौती नहीं दी थी, इसलिए संबंधित विषय का पेपर लिए बगैर शॉर्टलिस्ट करने का याचिकाकर्ताओं का तर्क निराधार है। आयोग ने कहा है कि सीईटी पॉलिसी 5 मई 2022 को प्रकाशित हुई। अगर याचिकाकर्ताओं को आपत्ति थी तो उचित स्टेज पर चुनौती दी जानी चाहिए थी। आयोग ने कहा कि अब जो ग्रुप सी पदों के विज्ञापन में लिखे मानदंड मानने के लिए बाध्य है, यदि इसमें कोई परिवर्तन हम करेंगे तो यह मुकदमेबाजी की ओर ले जाएगा और भर्ती में देरी होगी। तो आयोग ने तर्क दिया है कि इस भर्ती इसमें जो ना भारी देरी माफ़ी के लिए माफ़ नहीं किया जा, जा सकता क्योंकि भर्ती में देरी होगी, इसलिए इस याचिका को रद्द कर दिया जाए। और वैसे भी लिखित परीक्षा के लिए शॉर्ट लिस्टिंग का काम जो ना भर्ती से पहले ही शुरू हो चुका है। किसी भी तरह का संशोधन जो ना क्वालिफाइड कैंडिडेट्स यानी योग्य उम्मीदवार जो है ना उनके अधिकारों का उल्लंघन करेगा। और आयोग ने कहा कि वैसे याचिकाकर्ताओं के आवेदन फार्म के साथ साथ जो घोषणा है या डिक्लेरेशन पत्र जो है उस पर उन्होंने हस्ताक्षर कर रखे हैं। इस तरह हस्ताक्षर करने से याचिका जो पूरी भर्ती प्रक्रिया में सिलेबस शॉर्ट लिस्टिंग प्रक्रिया के लिए योग्य उम्मीदवारों को छांटने का मानदंड जैसी शर्तें हैं, ये इससे सहमत थे। अब परिणाम सीटी घोषित होने के बाद उम्मीदवारों को पुनर्विचार याचिका से संबंधित जो आशंकाओं पर अस्पष्ट जो ना इन पर रोक लगा दी जाए। और सीटी जो आवेदन प्रक्रिया है उसे पास किया था तो भर्ती प्रक्रिया के अलावा जिन्होंने भी दूसरे राउंड के लिए आवेदन किया था उसके अलावा अभी तक शॉर्ट लिस्टेड उम्मीदवारों की सूची जो ना जारी नहीं की है, इसलिए याचिका और पुनर्विचार याचिका इस स्टेज पर जो ना असामयिक है, तो इन्हें इस कार्रवाई का कोई कारण पैदा नहीं हुआ है, इसको जो ना रद्द किया जाए। तो एचएसएससी की तरफ से ये दलीलें दी गई हैं। तो ये मेन न्यूज़ आज की थी दोस्तों। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।